Kunal Kamra नाम तो सुना ही होगा, नहीं सुना है तो आप ना न्यूज़ पढ़ते हैं और ना ही सोशल मीडिया पर कुछ ढंग से देखते हैं। हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आपको वीडियो पूरी बताएंगे तो आपको पता चल जाएगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं the Lallantop. Kunal Kamra stand up comedian है। उन्हें कुछ दिन पहले इंडिगो एयरलाइंस ने बैन कर दिया था पूरे छः महीने के लिए। इंडिगो के बाद एयर इंडिया, गो एयर और spicejet ने भी यही किया, फ्लाइट लेने से बैन। हुआ ये था कि कुणाल इंडिगो की फ्लाइट से मुंबई से लखनऊ जा रहे थे। टीवी एंकर अर्नब गोस्वामी भी उसी फ्लाइट में थे। इस दौरान कुणाल अपनी सीट से उठे और अर्नब के पास जा पहुंचे। उन्होंने अर्नब से कुछ सवाल पूछे थे जिनका कोई जवाब उन्होंने नहीं दिया। बाद में ये बैन वाला मामला पूरा हो गया, उनके ऊपर बैन लग गया। अब इस पूरे इंसिडेंट की वजह से जो मीलों दूर रहने वाले दूसरे कुणाल कामरा हैं उनके साथ बहुत नाइंसाफ़ी हो गई। बॉस्टन में रहने वाले कुणाल कामरा अपने परिवार से मिलने भारत आए हुए थे। तीन फरवरी की दोपहर को कुणाल की जयपुर से मुंबई के लिए फ्लाइट थी। एयर इंडिया के साथ यही मामला फंस गया। हुआ क्या कि कुणाल जैसे ही जयपुर एयरपोर्ट में चेक इन काउंटर पर पहुंचे, उन्हें पता चला कि उनका पी एन आर यानी पैसेंजर नेम रिकॉर्ड कैंसिल कर दिया गया है। इंडिया टुडे ने कुणाल से बात की। उन्होंने बताया कि उन्होंने मुझसे मेरा पी एन आर कैंसिल हो चुका है ये कहा, और जब मैंने उनसे पूछा कि क्यों, तो उन्होंने कहा कि मेरा नाम उनकी एयरलाइंस में ब्लैकलिस्ट है। मुझे ये पता था कि Kunal Kamra ban हो चुके हैं, लेकिन मुझे क्यों बैन किया ये मुझे समझ नहीं आया। कुणाल ने इस पूरे इंसिडेंट को बुरा एक्सपीरियंस बताया। उन्होंने आगे कहा कि एयर इंडिया का ग्राउंड क्रू काफ़ी मददगार है। किस्मत से मैं फ्लाइट के टाइम से पहले एयरपोर्ट पहुंच गया था तो समय रहते मामला सुलझ गया। वो मुझे दूसरा टिकट इशू कर रहे थे। लेकिन इस सब में सबसे ज़्यादा परेशान कर देने वाली चीज़ ये थी कि मुझे ये साबित करना पड़ रहा था कि मैं बैन वाला कुणाल कामरा नहीं हूँ। मुझे फ़्लाइट से पहले नहीं बताया गया कि मेरा ticket cancel हो गया है। मुझे प्रॉपर तरीके से जवाब भी नहीं मिला कि मेरा ticket क्यों कैंसिल किया गया। बेसिकली उनके पास सिर्फ एक ही वजह थी कि मेरा नाम उस इंसान के नाम के मतलब समान है, सेम है, जिसे इन्होंने बैन किया है। अब अगर उन्होंने सिर्फ मेरे नाम के आधार पर मेरा ticket cancel किया था तो ये तो कतई ही सही नहीं है, क्योंकि इस नाम के कई और लोग भी हो सकते हैं। कुणाल ने बताया कि उन्हें दो अलग अलग I D card दिखाकर साबित करना पड़ा कि वो दूसरे वाले कुणाल कामरा हैं। उन्होंने बताया कि ये पूरा वाकया बहुत कंफ्यूजन वाला था, क्योंकि पहले जयपुर एयरपोर्ट सिक्योरिटी ने, फिर एयर इंडिया ने मुझे रोका। मुझे इन दोनों ही पार्टीज़ के सामने खुद को साबित करना पड़ा, तब जाकर मैं फ़्लाइट में बैठ पाया। एयरलाइंस ने मेरे आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी रख ली जो सबूत के तौर पर पर्याप्त थी, लेकिन सिक्योरिटी मैनेजमेंट के लिए मेरे इंडियन I D card काफ़ी नहीं थे, इसलिए आखिरकार मुझे अपना अमेरिकन I D दिखाना पड़ा।
इसके बाद मुझे फ्लाइट लेने की अनुमति मिली। ये बहुत ही परेशान कर देने वाला एक्सपीरियंस था। कुणाल ने ये बताया कि जयपुर से मुंबई पहुंचकर उन्हें दिल्ली आने के लिए फ़्लाइट लेनी थी, क्योंकि उनका नाम एयरपोर्ट पर बवाल कर देने के लिए काफ़ी है। इसलिए उन्होंने इंडिगो की फ़्लाइट लेने से पहले ही उन्हें कॉल करके पूछ लिया कि भाई मेरा टिकट कंफर्म है ना, कहीं कैंसिल तो नहीं किया। इस मामले पर एयर इंडिया का ऑफिशियल बयान भी आ गया है। उन्होंने बताया कि एयर इंडिया के टिकट सिस्टम में कुणाल कामरा का नाम बैन है। जैसे ही दूसरे कुणाल का नाम इसमें आया, उनका ticket cancel हो गया। लेकिन एयर इंडिया ने कुणाल कामरा की I D, पहचान पत्र देखने के बाद उन्हें फ्लाइट में बैठने की अनुमति दे दी। तो ये पूरा मामला और पूरा कंफ्यूजन हमने आपको समझा दिया है। आपका इस वीडियो के बारे में कुछ कहना है, कुणाल कामरा के वीडियो के बारे में कुछ कहना है, इन वाले कुणाल कामरा के बारे में कहना है, एयर इंडिया के बारे में कहना है, तो जो भी कहना है आप लिखिए कमेंट बॉक्स में। और ऐसी और अपडेट्स के लिए देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।